इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 laptop में taskbar में नेटवर्क का आइकन किस तरह शो कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं कि ये जो taskbar की पट्टी है इसके अंदर नेटवर्क का आइकन शो नहीं हो रहा है, बाकी बैटरी का आइकन भी दिखा रहा है, वॉल्यूम का आइकन भी दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पर नेटवर्क का आइकन नहीं दिखा रहा है। तो किस तरह taskbar में नेटवर्क का आइकन ला सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो आपको इसके लिए सबसे पहले स्टार्ट के बटन पर क्लिक करना है और फिर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको पर्सनलाइजेशन पर क्लिक करना है, फिर आपको taskbar पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको नीचे आना है। यहाँ आपको दिखेगा select which icons appear on the taskbar, आपको इस पर क्लिक करना है और फिर आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको दिखेगा नेटवर्क, तो ये ऑफ है, आपको इसे ऑन करना है इस तरह। तो अब आप देख सकते हैं taskbar में नेटवर्क का आइकन शो हो रहा है और अब मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। अब taskbar के अंदर नेटवर्क का आइकन शो हो रहा है।